ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं ये लेबर के लेबर पार्टी के एमपीज हैं, मिस्टर एमपी मैकडोनल्ड, डाउन बटलर, इन्होंने कहा इंडिपेंडेंट एमपी इकबाल अहमद भी हैं, उन्होंने took part into pro Palestine demonstration outside UK parliament के बाहर जो है डेमोन्स्ट्रेशन किया गया और उन्होंने कहा कि बड़ा जुल्म सितम हो रहा है। दूसरी खबर देखें, यूके के ने अनाउंस किया है कि it will resume funding UNRWA। ये वो फंड है जो वहाँ पर फ़लस्तीनियों को, निहत्तों को जो है वहाँ पर दवाइयाँ, खाना वगैरह देता है। पहले बंद कर दिया गया था, इस पर इल्ज़ाम लगा दिए थे। यूके की नई पार्टी ने आके कहा कि हम उनको फंड देना शुरू कर देंगे। आप खबर देख लीजिए, यमन हूती ने कहा है, उन्होंने क्लेम किया है, जिम्मेदारी ली है कि जो उन्होंने अटैक किया tel aviv पर, कल मैंने आपको बताया था, उसमें एक आदमी मारा गया है। दूसरी खबर ग्यारह की भी है, उसमें मल्टीपल लोग जो हैं उसके अंदर जख्मी भी हो गए हैं। israel बड़ा तमतमाया हुआ है। israel का गैलेंट जो है चीफ, जो उनका मिनिस्टर है, उसने कहा इसका बदला लिया जाएगा। Yoav Gallant said his country will respond. Houthi ने 2000 किलोमीटर दूर जाकर के याफा नाम का जो मारा है मिसाइल, वो तो इंटरसेप्ट नहीं कर पाए, सायरन भी नहीं बजे, अब तू करता रहे। ये हिजबुल्लाह और हूती ही जब सिविलियंस पर, हम नहीं चाहते ऐसा हो, लेकिन अगर मार ले लेंगे तो israel के कब्जे होश ठिकाने आ जाएंगे कि आखिरकार अड़तीस चालीस हज़ार जब निहत्तों को मार देता है, हज़ारों लोगों को बर्बाद कर देता है, लाखों लोग वहाँ ज़ख्मी हो जाते हैं, तब पता चल पाता है। तो गैलेंट नाराज़ हैं, उनकी तमाम के तमाम जो सुरक्षा कवच था उसको धता बता दिया कुछ लोगों ने जो हूती के नाम से हैं। ये खबर देख लीजिए, ये डैनियल हगारी है, इसने कहा कि israel की जो आर्मी है वो इन्वेस्टिगेट करना चाहती है drone attack को जो tel aviv पर हुआ है, और उसने कहा कि Israel defence is not impenetrable. Israel का जो डिफेंस सिस्टम है ना वो कोई ज़्यादा खास नहीं है। एक खबर और देख लीजिए, अमेरिका का जो यूएस हाउस स्पीकर है माइक जॉनसन, उसने धमकी दी है सीनेटर्स को कि जब आएगा वो हमारा बॉस इंटरपुट his boss Netanyahu, तो आप कोई भी बात नहीं करेंगे वरना पुलिस के माध्यम से आपको हटा दिया जाएगा। दरअसल नेतन्याहू को वहां की कांग्रेस को एड्रेस करना है। बाइडन तो बीमार पड़े हैं, कमला हैरिस से शायद मिलेंगे, तो वहां पर सीनेटर ने कहा है जो यूएस हाउस स्पीकर है कि कोई भी उसको जो है डिस्टर्ब नहीं करेगा, अदरवाइज उसको speech will be arrested. Senator in US parliament now force to give a big round of the, उन्होंने कहा कि आपको बाहर कर दिया जाएगा। ये हालात हैं। आप देख लीजिए, ड्रोन जो है जो मारा गया था tel aviv पर लास्ट नाइट, 2000 किलोमीटर चला है वो यमन से, पास्ट ऑल इसराइली डिफेंस, सारे इसराइली डिफेंस को पास करते हुए रॉयल नेवी को, यूएस नेवी को और तमाम चीज़ों को जाके हिट कर दिया है। इसी से पता चल जाता है कि ईरान असल में उसको सपोर्ट करता है। यमन स्ट्राइक शिप, यमन ने एक को जो है शिप को स्ट्राइक और कर दिया है, violating Israel ban hours after Tel Aviv. Yemen की जो आर्मी फोर्स है उन्होंने उसने बताया कि 19 जुलाई यानी कि कल उसने एक सक्सेसफुल स्ट्राइक की है लोबी वीवा शिप पर। इसका नाम था lobby Viva ship, Gulf of Aden, और वहां बैलिस्टिक मिसाइल मारे गए हैं, उसको तबाह बर्बाद होते हुए फोन पर उस पर देख सकते हैं आप, ठीक है।
यमन का जो ऑपरेशन हुआ है tel aviv पर, वो सिक्योरिटी बीच जो, जो बात वहाँ यही चल रही है कि हम तो बिल्कुल सुरक्षा कवच में थे, हमारे साथ ऐसा क्या हो गया है। चलिए खैर, ये खबर मैंने आपको बता दी है। एक खबर और देख लीजिए, ये आईसीसी की तरफ से आई है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की तरफ, आईसीजे ने क्रिमिनल कोर्ट की तरफ से, Israel prison in East Jerusalem West Bank is illegal must end. जो वेस्ट बैंक में वो कब्जा करता जा रहा है, जहाँ महमूद अब्बास बैठा है, वो भी दोगला किस्म का व्यक्ति है, उसके बारे में आईसीसी बोलता है कि वो बहुत ही इलीगल है। ये खबर मैंने आपको सारी बता दी दोस्तों। अब मैं कुछ और खबरें आपको दिखा देता हूँ कहीं और से। मैं चलता हूँ middle east की तरफ, एक अच्छा अदारा है middle east में, कुछ नई खबरें आई तो वो मैं बता दूंगा, बाकी की तो मैं स्क्रीनशॉट ले चुका था। जो नेगोशिएशन चल रहे थे, आपको मालूम था कि इसराइल ने भी अपना एक डेलीगेशन भेजा था, वो थोड़ा सा जो है स्किप कर दिया गया। Israeli occupation delegation skip mediated Gaza ceasefire talks without warning. उसमें 19 जुलाई को बताया जा रहा है, पॉलिटिको एक बड़ा संस्थान है, उसने कहा कि Israeli delegation to the mediation mediated Gaza ceasefire talks skipped the round of the negotiation that was scheduled to take place earlier this week. वो जो बातचीत चल रही थी उसको मना कर दिया, चूंकि अब हिजबुल्लाह की तरफ से भी हमले हो रहे हैं। एक्चुअली ये खुद ही खिलाफ वर्जी कर रहा था। गाजा के अंदर रोजाना 150 मुसलमानों को ये शहीद कर देता है। पॉलिटिको बड़ा एक अदारा है अमेरिका का, उसने कहा कि this move set off the US official who claim the negotiation are close the reaching agreement. उन्होंने कहा कि Israel told the US, Israel ने अमेरिका को बताया कि डेलीगेशन जो प्लान किया था अटेंड टू टॉक, बात करने के लिए, did not warn US official they would no longer attend. वो ज़्यादा उसको लंबा नहीं कर सकते, उसको ज़्यादा इंटरटेन नहीं कर सकते। उसकी बेईमानी पहले से ही यही थी। इसराइल की तरफ से खबर आई है दोस्तों कि यमनी जो यमनियों ने बताया कि यमनी ड्रोन जो है याफा, वो प्रूफ है उसकी वीकनेस का। जो इसराइली ऑक्यूपेशन जो एयर डिफेंस बताती है हमारा बड़ा मजबूत है, वो बिल्कुल उसकी वीकनेस का सबूत है कि उसने सबको धता बताते हुए अंदर हमला कर दिया और अब पता चल गया कि वो कितना बिलबिलाया है। इसराइली एनर्जी मिनिस्टर ने कहा कि आईसीजे एंटीसेमिटिक है, <laughs> जो उसके खिलाफ इंटरनेशनल कोर्ट बात कर रही है वो यहूदियों के खिलाफ है। इनके बारे में जब भी कोई बोलता है तो कहता है यहूदियों के खिलाफ है, और आप जो लोगों को मार रहे हैं वो किसी के खिलाफ नहीं है। फिलहाल दोस्तों खबरें यही हैं, नेगोशिएशन से पीछे हट गया है, हिजबुल्लाह की तरफ से, यमन की तरफ से हमला हुआ है और बाकी मुतअद्दिद खबरें हैं। वहाँ पर मारे जाने की, काटे जाने की कुछ खबरें जो गाज़ा की तरफ से बताई जाती हैं कि वहाँ पे मार दिया गया इसराइल सैनी, ऐसे अभी खबर मेरे पास नहीं है। कोई आएगी तो मैं लेकर के हाजिर हो जाता हूँ। जय हिंद।